नमस्कार, VKBNews की इस खास पेशकश में आपका स्वागत है, जहां आप देख रहे हैं देश प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास खबरें। पुणे से सटे पिंपरी चिंचवड़ में पुलिस ने एक लॉज पर चल रहे सेक्स रैकेट का पर्दाफाश किया है। फिल्म अभिनेत्री के अलावा रेस्क्यू करवाई गई एक महिला मुंबई और दूसरी राजस्थान से है। वहीं आयकर विभाग के शिवसेना नेता यशवंत जाधव के ठिकानों पर डाली गई रेड का असर बीएमसी चुनाव पर पड़ने की संभावना व्यक्त की जा रही है। यशवंत जाधव बीएमसी की स्थायी समिति के अध्यक्ष हैं, उनकी पत्नी एमएलए है। तो maharashtra में पिछले दो बार से मुख्य सचिव का पेंच फंसता रहा है। वर्तमान मुख्य सचिव देबाशीष चैटर्जी का कार्यकाल 28 फरवरी को खत्म हो रहा है। इसी बीच खबर है कि मंत्री नवाब मलिक को अगर मंत्रिमंडल से इस्तीफा देना पड़ता है तो कांग्रेस के बहाने ही शरद पवार और उद्धव ठाकरे राज्य मंत्रिमंडल में फेरबदल कर सकते हैं। उधर तबेले के दूध के होलसेल रेट में the Bombay milk producer association ने साढ़े तीन रुपए प्रति लीटर का इजाफा करने का निर्णय लिया है। प्रदेश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
पुणे से सटे पिंपरी चिंचवड़ में पुलिस ने एक लॉज पर चल रहे सेक्स रैकेट का पर्दाफाश किया है। इस मामले में पुलिस ने तीन महिलाओं को वेश्यावृत्ति के धंधे से रेस्क्यू करवाया है। रेस्क्यू करवाई गई महिलाओं में से एक छत्तीसगढ़ की जानी मानी एक्ट्रेस भी शामिल है। पुलिस ने दो दलालों को भी गिरफ्तार किया है। पुलिस ने ये कार्रवाई ताथवड़े स्थित साई लॉज पर की है। फिल्म अभिनेत्री के अलावा रेस्क्यू करवाई गई एक महिला मुंबई और दूसरी राजस्थान से है। दरअसल पुलिस को मुखबिरों से ये सूचना मिली थी कि छत्तीसगढ़ की जानी मानी अभिनेत्री पिंपरी चिंचवड़ में सेक्स रैकेट में शामिल है, जिसके बाद पुलिस ने पुणे मुंबई मार्ग पर मौजूद साई लॉज में कुछ लोगों को नकली ग्राहक बनाकर भेजा। जब आरोपी जाल में पूरी तरह से फंस गए तब पुलिस ने कार्रवाई को अंजाम दिया। जानकारी के मुताबिक सेक्स रैकेट का धंधा सोशल मीडिया के जरिए चलाया जा रहा था। प्रत्येक व्यक्ति से 30 से पैंतीस हजार रुपए वसूले जा रहे थे। जिस्म फरोशी का धंधा जितेंद्र नाम का मुख्य आरोपी चलवा रहा था। आरोपी मोबाइल पर व्हाट्सएप के जरिए अलग-अलग लॉज पर लड़कियों को वेश्यावृत्ति के लिए भेजते थे। ये सभी लड़कियां उनके नाम पर कमरा बुक करती थी। देह व्यापार के इस दलदल में फंसी छत्तीसगढ़ की अभिनेत्री समेत तीन महिलाओं को आजाद करवाया गया है। पुलिस ने जिन आरोपियों को गिरफ्तार किया है उनके नाम जितेंद्र हस्तीमल बुकाडिया उर्फ हितेश हस्तीमल जी ओसवाल और हेमंत शाहू है। इसके अलावा मुकेश केशवानी, करण यूसुफ उर्फ लंगड़ा शेख के खिलाफ वाकड़ पुलिस स्टेशन में मामला दर्ज हुआ है। आयकर विभाग की शिवसेना नेता यशवंत जाधव के ठिकानों पर डाली गई रेड का असर बीएमसी चुनाव पर पड़ने की संभावना व्यक्त की जा रही है। यशवंत जाधव बीएमसी की स्थायी समिति के अध्यक्ष है, उनकी पत्नी एमएलए है।
बताया जा रहा है कि वह कैबिनेट मंत्री नवाब मलिक की गिरफ्तारी के विरोध में मोर्चे में शामिल हुई थी। बीजेपी के नेता जाधव पर 15 करोड़ रुपए की हेराफेरी का आरोप लगा चुके हैं। इनकम टैक्स की टीम शुक्रवार सुबह मझगांव में यशवंत जाधव के घर पहुँची थी। सूत्रों के अनुसार इनकम टैक्स की टीम कुछ और जगह भी गई। इनमें बीएमसी के कुछ ठेकेदारों के नाम बताए जा रहे हैं। यशवंत का बीएमसी में ये चौथा कार्यकाल है। वो 2017 में शिवसेना महापौर पद के प्रमुख दावेदार थे। उन्हें 2018 में बीएमसी की स्थायी समिति का अध्यक्ष बनाया गया। पिछले 25 सालों से शिवसेना की महानगर पालिका में सत्ता है। हाल ही में राज्य में सरकार बनाने वाली पार्टी के लिए बीएमसी संसाधन का प्रमुख स्रोत माना जाता है। पिछले चार सालों में केवल कैपिटल एक्सपेंडिचर यानी नए प्रोजेक्ट के लिए चालीस हजार करोड़ रुपए बीएमसी की इसी स्थायी समिति के माध्यम से मंजूर हुए हैं। इसका सदस्य बनने के लिए विभिन्न पार्टियों के नगर सेवकों के बीच जमकर स्पर्धा होती है। देवेंद्र फडणवीस के मुख्यमंत्री रहते हुए बीजेपी ने बीएमसी पर सत्ता के लिए काफी बेचैनी दिखाई थी, लेकिन राज्य सरकार की स्थिरता के लिए उस समय वो ज्यादा कुछ कर न सकी। maharashtra में पिछले दो बार से मुख्य सचिव का पेंच फंसता आ रहा है। वर्तमान मुख्य सचिव देवाशीष चैटर्जी का कार्यकाल 28 फरवरी को खत्म हो रहा है। देवाशीष चैटर्जी को उस वक्त अचानक राज्य के मुख्य सचिव का कार्यभार अतिरिक्त तौर पर रात में दिया गया था, जब दिसंबर में तत्कालीन मुख्य सचिव सीताराम कुंटे के एक्सटेंशन की फाइल अप्रूव होकर दिल्ली से नहीं लौटी थी। इसके बाद देवाशीष चैटर्जी को मुख्य सचिव पद की अतिरिक्त जिम्मेदारी दी गई और उनके रिटायरमेंट के दो हफ्ते पहले ही उनको आधिकारिक तौर पर मुख्य सचिव की पूरी जिम्मेदारी दी गई। इसके बाद सत्ता के गलियारों में चर्चा चलने लगी कि देवाशीष को कम से कम तीन महीने का सेवा विस्तार और दिया जाएगा। हालाँकि मंत्रालय के सूत्रों का कहना है कि देवाशीष चैटर्जी को सेवा विस्तार दिए जाने की फाइल अब तक दिल्ली भेजी ही नहीं गई है, यानी 28 फरवरी के बाद राज्य की ब्यूरोक्रेसी में बदलाव तय माना जा रहा है। वैसे भी देवाशीष चैटर्जी का पहले ही maharashtra एपिलेट ट्रिब्यूनल मेट के लिए सिलेक्शन हो चुका है। सवाल यह है कि अगर देवाशीष मुख्य सचिव नहीं रहेंगे तो नया मुख्य सचिव कौन बनेगा। फिलहाल तीन नाम चल रहे हैं, उनमें मनु कुमार श्रीवास्तव, सुजाता सौनिक और तीसरा उनके पति मनोज सौनिक का है। इन तीनों में सबसे सीनियर मनु कुमार श्रीवास्तव है। दरअसल मुख्य सचिव की नियुक्ति के मामले में ठाकरे सरकार फूंक फूंक कर कदम रख रही है, क्योंकि डीजीपी संजय पांडे के मामले में वो अदालत से फटकार खा चुकी है। मंत्री नवाब मलिक को अगर मंत्रिमंडल से इस्तीफा देना पड़ता है तो कांग्रेस के बहाने ही शरद पवार और उद्धव ठाकरे राज्य मंत्रिमंडल में फेरबदल का गेम खेल सकते हैं। कहा जा रहा है कि शरद पवार की इच्छा जयंत पाटिल को गृह मंत्री बनाने की है, लेकिन अजित पवार की वजह से ये संभव नहीं हो पा रहा है। हालाँकि बदली हुई परिस्थिति में हो सकता है कि अजित पवार भी इसके लिए राजी हो जाए। इधर आगामी मनपाओं के चुनाव के हिसाब से भी सरकार द्वारा प्रशासनिक ढांचे में फेरबदल करना तय माना जा रहा है। सूत्रों का कहना है कि मार्च में प्रशासनिक ढांचे में बड़ा फेरबदल संभव है।
इसके पीछे बड़ा कारण यह है कि महाविकास आघाड़ी सरकार के मुखिया शरद पवार और तमाम प्रभावशाली मंत्री इस बात से खासे नाराज है कि राज्य के कैबिनेट मंत्री नवाब मलिक की गिरफ्तारी से पहले सीआरपीएफ का इतना बड़ा मूवमेंट हुआ और राज्य के खुफिया विभाग को इसकी भनक तक नहीं लगी। कई मंत्रियों ने और खुद शरद पवार ने गृह मंत्री दिलीप वलसे पाटिल को अपनी नाराजगी से अवगत कराया है। इधर मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे भी चाहते हैं कि राज्य की नौकरशाही में ऐसे अफसरों को तैनात किया जाए जो केंद्रीय जांच एजेंसियों के मूवमेंट के बराबर मूवमेंट कर सके। इसके अलावा सरकार म्हाडा, एमएमआरडीए और महामेट्रो जैसे कॉरपोरेशन के लिए भी नए चेहरे तलाश रही है। तबेले के दूध के होलसेल रेट पे the Bombay milk producer association ने साढ़े तीन रुपए प्रति लीटर इजाफे का निर्णय लिया है। एसोसिएशन के अध्यक्ष सी के सिंह का कहना है कि जानवर, चारा, दवाएं, मजदूरी और जानवरों के देखभाल की कीमतें बहुत ज्यादा बढ़ गई है। महंगाई दर 10 से 12 प्रतिशत बढ़ी है, लेकिन हमने तो महज 5 प्रतिशत दाम बढ़ाने का निर्णय लिया है। हमारी परेशानियों को लोग समझेंगे और निश्चित ही हमारा साथ देंगे। एसोसिएशन के पदाधिकारियों की बैठक के बाद बताया गया कि दूध की नई दर 1 मार्च से 31 अगस्त 2022 तक लागू होगा। पिछली बार दूध की 1 अप्रैल 2021 को दो रुपए कीमत बढ़ाई गई थी। तबेले के ताजे दूध की होलसेल कीमत साढ़े तीन रुपए प्रति लीटर बढ़ाने से दूध से बनाई जाने वाले अन्य खाद्य व पेय पदार्थ सहित मिठाइयां महंगी हो जाएगी। वैसे मुंबई महानगर में अभी रिटेल में प्रति लीटर ताजा दूध बहत्तर से अस्सी रुपए में मिलता है। एक मार्च से होलसेल रेट बढ़ाने के बाद अब इसमें पाँच से सात रुपए बढ़ोतरी की संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता। मुंबई महानगर में तबेले के ताजे दूध की मांग उत्पादन की तुलना में बहुत ज्यादा है। सीके सिंह का कहना है कि मुंबई महानगर में प्रतिदिन करीब सात लाख लीटर के आसपास दूध की सप्लाई की जाती है। ताले दूध के उत्पादन में हर साल तेजी से गिरावट आ रही है। इस कारोबार को आगे बढ़ाने में सरकार को भी दिलचस्पी नहीं है। जानवर पालने का खर्च भी बढ़ रहा है। ऐसे में दूध के उत्पादन पर असर पड़ रहा है।
इस साल 15 अगस्त तक देश में 5G सेवा की शुरुआत हो सकती है। दूरसंचार विभाग 5G spectrum की नीलामी की प्रक्रिया शुरू करने की तैयारी में जुटा हुआ है। तो सुप्रीम कोर्ट ने एक महिला को फटकार लगाते हुए कहा है कि पति सीमा पर तैनात है और आप होटल में गुलछर्रे उड़ा रही है। वहीं चेक की क्लोनिंग और रंगीन फोटोकॉपी के जरिए होने वाली धोखाधड़ी को रोकने के लिए पंजाब नेशनल बैंक एक मार्च से चेक में नए सुरक्षा फीचर्स लेकर आ रहा है। उधर एक वेबिनार को संबोधित करते हुए पीएम मोदी ने कहा कि कोरोना टीकाकरण में कोविन जैसे डिजिटल प्लेटफॉर्म के माध्यम से हमारी डिजिटल तकनीक का लोहा पूरी दुनिया ने माना है। हम तेजी से आगे बढ़ रहे हैं। इस बीच राजस्थान की राजधानी जयपुर के फैमिली कोर्ट में तलाक का एक अनोखा मामला सामने आया है। शादी के 21 साल बाद पति ने अपना जेंडर चेंज करा लिया है। इसे आधार मानते हुए कोर्ट ने पत्नी की तलाक की अर्जी मंजूर कर ली है। देश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
देश में 5G सेवाओं की शुरुआत 15 अगस्त से हो सकती है। इसके लिए दूरसंचार विभाग ने ट्राई से 5G spectrum नीलामी से जुड़ी शर्तों के बारे में अनुशंसा देने की प्रक्रिया में तेजी लाने के साथ मार्च 2020 के पहले सिफारिशें सौंपने का अनुरोध किया है।
भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण यानी ट्राई के सचिव को लिखे पत्र में विभाग ने कहा है कि 5G स्पेक्ट्रम की दरों एवं शर्तों के बारे में अनुशंसा जल्द दी जाए। सरकार का इस साल 15 अगस्त तक 5G सेवाओं की शुरुआत करने का इरादा है। दूरसंचार विभाग 5G स्पेक्ट्रम की नीलामी की प्रक्रिया शुरू करने की तैयारी में जुटा हुआ है। इससे जुड़ी शर्तें एवं प्रावधान ट्राई की अनुशंसा के बाद ही तय होंगे। नीलामी में 526 से छह सौ अट्ठानवे मेगाहर्ट्ज़ व मिलीमीटर बैंड जैसी नई फ्रीक्वेंसी के लिए मानदंड तय किए जा रहे हैं। इसके अलावा 700, 800, 900, 1800, 2100, 2300, 2500 व 3300 से 3670 मेगाहर्ट्ज़ बैंड के स्पेक्ट्रम के लिए भी बोली लगाई जाएंगी। 5G स्पेक्ट्रम नीलामी से जुड़े हितधारकों से विमर्श के लिए ट्राई ने हाल ही में चर्चा आयोजित की थी। इसके बाद दूरसंचार नियामक अपनी अनुशंसाओं को अंतिम रूप देने में जुट गया है। इस बीच दूरसंचार कंपनी भारती एयरटेल ने इंडस टावर्स में वोडाफोन की चार दशमलव सात फीसदी हिस्सेदारी खरीदने के लिए समझौता किया है। समझौता इस शर्त के साथ है कि इस राशि का इस्तेमाल वोडाफोन आइडिया में निवेश करने व मोबाइल टावर कंपनी का बकाया चुकाने में होगा। सुप्रीम कोर्ट ने आईटीबीपी जवान की पत्नी की याचिका पर सुनवाई के बाद कहा कि पति सीमा पर तैनात है और आप होटल में गुलछर्रे उड़ा रही है। महिला को फटकार लगाते हुए अदालत ने दुष्कर्म के आरोपी को जमानत देने के साथ राजस्थान उच्च न्यायालय के फैसले पर रोक लगाने से इनकार कर दिया। अदालत ने पाया कि मामला सहमति संबंध का है। जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ और जस्टिस सूर्यकांत की पीठ ने कहा कि अपने बच्चों को घर छोड़कर अपने पास के शहर के होटल में अलग कमरा लिया और पति की गाड़ी कमाई उड़ाई। सीमा पर तैनात उस बेचारे को तो पता भी नहीं होगा कि पत्नी उसके भेजे पैसे का क्या इस्तेमाल कर रही है। आरोप पत्र से लगता है कि मामला सहमति संबंध का है, इसलिए हम हाईकोर्ट के 2 दिसंबर 2021 के निर्णय में हस्तक्षेप नहीं करेंगे। अधिवक्ता आदित्य जैन के माध्यम से दायर याचिका में महिला ने कोर्ट से कहा था कि आरोपी ने उससे कई बार दुष्कर्म किया और अब ब्लैकमेल कर पैसे मांग रहा है। आरोपों के समर्थन में उसने बैंक स्टेटमेंट प्रस्तुत कर कहा कि हाईकोर्ट ने पीड़िता से पैसे लेने के तथ्य पर ध्यान नहीं दिया और आरोपी को यह कहते हुए जमानत दे दी कि आरोप पत्र दाखिल हो चुका है। आरोपी को दुष्कर्म और अनुसूचित जाति जनजाति अधिनियम के प्रावधानों के तहत गिरफ्तार किया गया था। महिला उसे मिली जमानत रद्द कराने के लिए सुप्रीम कोर्ट पहुंची थी। चेक की क्लोनिंग और रंगीन फोटोकॉपी के जरिए होने वाली धोखाधड़ी अब आसान नहीं होगी। इसे रोकने के लिए पंजाब नेशनल बैंक 1 मार्च से चेक में नए सुरक्षा फीचर लेकर आ रहा है। इसके तहत चेक के सभी प्रमुख स्थानों पर अब अल्ट्रावायलेट अर्थात यूवी फीचर होगा। साथ ही इसके रंग, लोगों में भी अन्य सुरक्षा बदलाव किए जा रहे हैं। इस संबंध में बैंक ने अपनी सभी शाखाओं को 19 पेज का निर्देश जारी कर दिया है। चेक में अलग अलग स्थानों पर अलग अलग तरह की स्याही का इस्तेमाल करने के निर्देश है। इसमें figurative ink, fluorescent ink, magnetic ink, pigment का इस्तेमाल किया जाएगा। यूवी इंक का इस्तेमाल लोगो, बैंक के हिंदी अंग्रेजी में नाम और आईएफएससी कोड में होगा। भुगतान करने वाले का नाम शब्दों और अंकों में रुपए लिखने के स्थान, अकाउंट नंबर के ब्लॉक में भी यूवी इंक का इस्तेमाल होगा।
पर्सनलाइज व विशेष चेक में खाता धारक का नाम चेक की सीरीज यूवी इंक से लिखी जाएगी। वहीं पर्सनलाइज चेक में छह डिजिट का यूनिक अल्फान्यूमरिक कोड भी यूवी इंक से होगा। ये सामान्य रोशनी में नहीं दिखेंगे, लेकिन यूवी लैंप में इन्हें आसानी से देखा जा सकेगा। बैंक का दावा है कि इस सुरक्षा कदम के बाद चेक का क्लोनिंग संभव नहीं हो पाएगा और फर्जीवाड़े की घटनाओं पर ब्रेक लगाया जा सकेगा। बैंक को आई तमाम शिकायतों के बाद यह कदम उठाया गया है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज आम बजट 2022 में स्वास्थ्य क्षेत्र के लिए किए गए प्रावधानों पर आयोजित एक वेबिनार को संबोधित किया। उन्होंने कहा कि सबसे पहले तो आप सभी को दुनिया के सबसे बड़े वैक्सीनेशन मिशन को सफलतापूर्वक चलाने के लिए 130 करोड़ देशवासियों की तरफ से मैं बहुत बहुत बधाइयां देता हूं। स्वच्छ भारत मिशन हो, फिट इंडिया मिशन हो, पोषण मिशन हो, मिशन इंद्रधनुष हो, आयुष्मान भारत हो, जल जीवन मिशन हो, ऐसे सभी मिशन को हमें ज्यादा से ज्यादा लोगों तक लेकर जाना है। पीएम मोदी ने कहा कि कोरोना टीकाकरण में कोविन जैसे डिजिटल प्लेटफॉर्म के माध्यम से हमारी डिजिटल तकनीक का लोहा पूरी दुनिया ने माना है। Ayushman Bharat digital mission consumer और हेल्थ केयर प्रोवाइडर के बीच एक आसान इंटरफेस उपलब्ध कराता है। इससे देश में उपचार पाना और देना दोनों बहुत आसान हो जाएंगे। जैसे जैसे हेल्थ सर्विस की डिमांड बढ़ रही है, उसके अनुसार ही हम स्किल्ड हेल्थ प्रोफेशनल्स तैयार करने का भी प्रयास कर रहे हैं। इसलिए बजट में हेल्थ एजुकेशन और हेल्थ केयर से जुड़े ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट के लिए पिछले साल की तुलना में बड़ी वृद्धि की गई है। ये बजट बीते सात साल से हेल्थ केयर सिस्टम को रिफॉर्म और ट्रांसफॉर्म करने के हमारे प्रयासों को विस्तार देता है। हमारे लिए गर्व की बात है कि विश्व स्वास्थ्य संगठन भारत में अपना विश्व अकेला global centre of traditional medicine शुरू करने जा रहा है। राजस्थान की राजधानी जयपुर के फैमिली कोर्ट में तलाक का एक अनोखा मामला सामने आया है। शादी के 21 साल बाद पति ने अपना जेंडर चेंज कर दिया। इसे आधार मानते हुए कोर्ट ने पत्नी की तलाक की अर्जी मंजूर कर ली है। दरअसल जोधपुर के 45 साल के पति ने अपने जेंडर सर्जरी करवाई और महिला बन गया। पत्नी ने इस आधार पर तलाक की अर्जी दी थी। अब कोर्ट ने पारस्परिक सहमति के आधार पर उनके तलाक को मंजूर कर लिया है। बताया जा रहा है कि पत्नी पति से कुछ सालों से अलग रह रही थी। इस मामले में न्यायालय का कहना है कि दोनों परिपक्व है और वयस्क है, अपना भला बुरा समझते हैं। जानकारी के मुताबिक साल 2017 से दोनों पति पत्नी अलग रह रहे हैं। दोनों के बीच समझौता वार्ता भी विफल रही। इस दौरान पति ने जेंडर सर्जरी करवा ली। अब उनके बीच दोबारा पति पत्नी के संबंध बनने की गुंजाइश ही नहीं है। अब दोनों एक दूसरे से अलग रहना चाहते हैं, विवाद विच्छेद चाहते हैं। कोर्ट ने इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए तलाक की डिग्री का आदेश जारी किया है। सूत्रों का कहना है कि तलाक आपसी सहमति के आधार पर हुआ है। जानकारी के मुताबिक पति जोधपुर और पत्नी जयपुर की रहने वाली है। दोनों के बीच जो सेटलमेंट हुआ उसमें सामान, भरण पोषण व स्त्री धन का कोई भी विवाद नहीं है। आने वाले समय में दोनों एक दूसरे पर कोई दोषारोपण नहीं करेंगे, इसलिए दोनों ने आपसी सहमति से तलाक की अर्जी दी थी। अब कोर्ट ने पति पत्नी की तलाक अर्जी मंजूर करते हुए तलाक का डिक्री आदेश जारी किया है।
रूस और यूक्रेन के बीच घमासान जारी है। आसमान धुआं धुआं है, चारों ओर तबाही के मंजर दिखाई दे रहे हैं।
रूसी लड़ाकू विमानों की गर्जना से जमीन थरथरा रही है। कूटनीतिक कदम उठाते हुए यूरोपीय देशों के संघ ईयू ने रूस पर सख्त प्रतिबंध लगाने का ऐलान किया है। तो यूक्रेनी राष्ट्रपति वोलोडिमिर जेलेंस्की ने रूस के खिलाफ दृढ़ता से खड़े रहने की बात कहकर अमेरिकी मदद से इनकार कर दिया है। वहीं नाटो ने रक्षात्मक उपाय के रूप में अपनी प्रतिक्रिया बल को सक्रिय कर दिया है। नाटो के इतिहास में ऐसा पहली बार हो रहा है। इस बीच रूस की ओर से यूक्रेन पर जारी हमलों के बीच भारत ने अपने नागरिकों को निकालने की कोशिश तेज कर दी है। उधर संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में यूक्रेन पर हमला करने के लिए रूस के खिलाफ एक निंदा प्रस्ताव लाया गया। रूस ने वीटो का इस्तेमाल कर इसे गिरा दिया है। भारत ने वोटिंग से खुद को अलग रखा है। दुनिया भर की इन तमाम गतिविधियों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
रूस की ओर से यूक्रेन पर हमला किए जाने के बाद यूरोपीय देशों के संघ ईयू ने रूस पर सख्त प्रतिबंध लगाने का ऐलान किया है। अब इन प्रतिबंधों में अमेरिका ने भी ईयू का साथ दिया है। बताया गया है कि अमेरिका समेत अब तक कुल 30 देश रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन और उनके उच्चाधिकारियों के खिलाफ प्रतिबंध लगाने आगे आ चुके हैं। इन प्रतिबंधों से रूस को आगे आर्थिक और कूटनीतिक तौर पर बड़ा नुकसान होने की संभावना है। अमेरिकी राजकोष विभाग ने कल शुक्रवार की देर रात पुतिन और रूस के विदेश मंत्री सर्गेई लावरोव पर आर्थिक प्रतिबंध लगाने का ऐलान किया। इससे पहले रूसी सुरक्षा परिषद के 11 सदस्यों, सत्तारूढ़ नेताओं और रईसों पर प्रतिबंध लगाए जा चुके हैं। अमेरिका की ओर से प्रतिबंधों के ऐलान के बाद अब तक कुल 30 देश पुतिन और सभी व्यापारियों, रईसों के खिलाफ प्रतिबंध लगा चुके हैं। अमेरिका और ईयू की तरफ से जो प्रतिबंध लगाए गए हैं, उनके तहत पुतिन और उनके अफसरों की अमेरिका, ईयू, ब्रिटेन और कनाडा में स्थापित संपत्ति को जब्त कर लिया जाएगा। अमेरिका में तो प्रतिबंधित लिस्ट में शामिल लोगों के सफर करने तक पर भी बैन होगा। गौरतलब है कि पश्चिमी देशों की तरफ से अब तक इस तरह के कदम नहीं लिए गए थे। हालांकि रूस ने इन प्रतिबंधों के बावजूद कहा है कि उसे पहले ही इन कदमों की उम्मीद थी। रूसी सेना अब यूक्रेन की राजधानी कीव तक पहुंच रही है। ऐसे में अमेरिका ने यूक्रेनी राष्ट्रपति वोलोदिमीर जेलेंस्की से कहा कि वह कीव खाली कर दे, लेकिन उन्होंने अमेरिका के इस प्रस्ताव को ठुकरा दिया है। एक रिपोर्ट के मुताबिक जेलेंस्की ने रूस के खिलाफ दृढ़ता से खड़े रहने की बात कहकर अमेरिकी मदद से इनकार कर दिया है। अधिकारी के मुताबिक जेलेंस्की ने कहा है कि लड़ाई यहाँ है और उन्हें टैंक विरोधी गोला बारूद की आवश्यकता है, राइड की नहीं। पिछले तीन दिन से रूसी सेना यूक्रेन पर चारों ओर से हमले कर रही है। हालांकि अब तक यह साफ नहीं है कि यूक्रेन के कितने इलाके पर यूक्रेनी सेना और रूसी सेना का नियंत्रण है। हालांकि कई रिपोर्ट से यह साफ है कि रूसी सेना राजधानी कीव के बाहरी इलाकों तक पहुंच गई है। अमेरिकी रक्षा अधिकारियों का मानना है कि रूसी आक्रमण को काफ़ी प्रतिरोध का सामना करना पड़ा है और मॉस्को अपनी कल्पना की तुलना में धीमी गति से आगे बढ़ रहा है। हालांकि यह जल्दी से बदल सकता है। इस बीच यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोदिमीर जेलेंस्की ने चिंता जताई है कि कीव पर रूसी सेना के कब्जे का खतरा मंडरा रहा है। आज की रात हमारे लिए सबसे कठिन होने वाली है, लेकिन हमें खड़े रहना होगा। हमारी सेना बहादुरी के साथ लड़ रही है, मगर दुनिया ने हमें इस लड़ाई में अकेले छोड़ दिया है। रूस का विरोध करने के लिए कोई आगे नहीं आ रहा है।
उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन यानी नाटो ने रक्षात्मक उपाय के रूप में अपनी प्रतिक्रिया बल को सक्रिय कर दिया है। नाटो के इतिहास में ऐसा पहली बार हो रहा है। नाटो प्रमुख जेन्स स्टोल्टेनबर्ग ने कहा कि ब्लॉक ने रक्षा योजनाओं को सक्रिय कर दिया है। उन्होंने जमीन पर समुद्र और हवाओं तीनों जगहों पर सैनिकों की तैनाती की बात कही है। बता दें कि नाटो ने हजारों की संख्या में सैनिकों को तैनात किया है। साथ ही सौ से अधिक जेट तीस स्थानों पर हाई अलर्ट पर है। चालीस हजार सैनिकों को स्टैंड बाय पर रखा गया है। नाटो का यह कदम अपने सदस्य देशों की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए उठाया गया है। फिलहाल नाटो के तीस सदस्य देशों में से कुछ यूक्रेन को हथियार, गोला बारूद और अन्य उपकरणों की आपूर्ति कर रहे हैं, लेकिन नाटो एक संगठन के रूप में ऐसा काम नहीं कर रहा है। यह यूक्रेन के समर्थन में कोई सैन्य कार्रवाई शुरू नहीं करेगा। यूक्रेन नाटो का करीबी भागीदार है, लेकिन इसमें शामिल होने की कोई संभावना नहीं है। बल्कि सदस्यों ने कहा है कि पश्चिम को तुरंत यूक्रेनी लोगों को हथियार, गोला बारूद और किसी भी अन्य प्रकार की सैन्य सहायता के साथ साथ आर्थिक, वित्तीय और राजनीतिक सहायता और समर्थन के साथ मानवीय सहायता प्रदान करनी चाहिए। रूस की ओर से यूक्रेन पर जारी हमलों के बीच भारत ने अपने नागरिकों को निकालने की कोशिश तेज कर दी है। एयर इंडिया का एक रेस्क्यू विमान शनिवार सुबह ही रोमानिया के बुखारेस्ट पहुंच गया। यह विमान रूस की सीमा तक पहुंचने वाले भारतीयों को लेकर वापस आएगा। यूक्रेन पर रूस के हमले के बाद वहां फंसे भारतीय नागरिकों को निकालने के प्रयासों के बीच यूक्रेन में भारतीय दूतावास ने नागरिकों से उसके अधिकारियों के साथ समन्वय के बिना सीमा चौकियों पर नहीं जाने को कहा है। भारतीय दूतावास ने कहा कि सीमा जांच चौकियों पर स्थिति संवेदनशील है। भारतीय नागरिकों को निकालने के लिए हम पड़ोसी देशों में हमारे दूतावासों के साथ काम कर रहे हैं। हमारे लिए उन भारतीयों को निकालना मुश्किल हो रहा है जो बिना सूचना दिए सीमा जांच चौकियों पर पहुंच गए हैं। जो भारतीय नागरिक पूर्वी क्षेत्र में है, उनसे अगले निर्देश तक अपने निवास स्थान पर रहने का अनुरोध किया जाता है। दूतावास ने भारतीय नागरिकों से कहा कि वे अनावश्यक गतिविधि से बचें, सावधानी बरतें, अपने आसपास की घटनाओं और हाल के घटनाक्रम को लेकर चौकन्ना रहे। अधिकारियों ने बताया कि जो भी भारतीय नागरिक सड़क मार्ग से यूक्रेन रोमानिया सीमा पर पहुंच गए हैं, उन्हें भारत सरकार के अधिकारी बुखारेस्ट ले जाएंगे ताकि उन्हें एयर इंडिया की उड़ानों के जरिए स्वदेश लाया जा सके। यूक्रेन में फिलहाल करीब बीस हजार भारतीय फंसे हुए हैं, जिनमें ज़्यादातर विद्यार्थी हैं। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में यूक्रेन पर हमला करने के लिए रूस के खिलाफ एक निंदा प्रस्ताव लाया गया। रूस ने वोटों का इस्तेमाल कर इसे गिरा दिया। भारत ने वोटिंग से खुद को अलग रखा। प्रस्ताव के पक्ष में 11 मत मिले और भारत, चीन और संयुक्त अरब अमीरात सहित तीन मतों से परहेज किया गया। भारत ने इस दौरान सभी सदस्य देशों को मतभेदों और विवादों को सुलझाने के लिए बातचीत में शामिल होने की अपील की।
भारत ने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद को बताया कि उसने रूस की आक्रामकता के खिलाफ अमेरिका द्वारा प्रायोजित प्रस्ताव पर मतदान से परहेज किया था। संयुक्त राष्ट्र में भारत के स्थायी प्रतिनिधि टी एस तिरुमूर्ति ने परिषद में भारत के वोट की व्याख्या में कहा कि यूक्रेन में हाल के घटनाक्रम से भारत बहुत परेशान है। हम आग्रह करते हैं कि हिंसा और शत्रुता को तत्काल समाप्त करने के लिए सभी प्रयास किए जाने चाहिए, चाहे इस समय कितना भी कठिन क्यों न लगे, लेकिन मतभेदों और विवादों को निपटाने के लिए संवाद ही एकमात्र उपाय है। यह खेद का विषय है कि कूटनीति का मार्ग छोड़ दिया गया। हमें इस पर वापस लौटना चाहिए। इन सभी कारणों से भारत ने प्रस्ताव पर परहेज करने का विकल्प चुना है। संयुक्त राज्य अमेरिका और अल्बानिया द्वारा मसौदा प्रस्ताव तैयार किया गया था।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक बने रहिए VKBNews के साथ। नमस्कार।